AMT classes की नई वीडियो में आपका स्वागत है। यहाँ हम हिंदी पढ़ना लिखना सीखते हैं। 10 प्लस सीरीज़ हमारे चैनल पर अपलोड हो चुकी है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में या प्लेलिस्ट में लाइन वाइज वीडियो मिल जाएगी। ये हिंदी शब्द अर्थ की सीरीज़ का वीडियो नंबर 37 है। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियोस को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा अगर आपको वीडियोस पसंद आती है। पहला शब्द है हमारा भाते। भाते का मतलब होता है अच्छे लगते या अच्छा लगना। सुखद, सुखद का मतलब है खुशी देने वाला, हर्ष देने वाला, मन को खुश करने वाला। चेतन, चेतन का मतलब है जगा हुआ सा। चेतन का मतलब क्या होता है? जो थोड़ा जगा हुआ सा हो, जीवन में जागा हुआ हो। मृत, मृत का मतलब मरा हुआ। कई लोग जीवित रहते भी मृत रहते हैं, मतलब मरे रहते हैं। और चेतन क्या है? जो थोड़ा जागृत हो। तपता, तपता का मतलब जलता हुआ, जो जलता है, तपता है। इर्द गिर्द, इर्द गिर्द का मतलब आसपास। विविधता, विविधता का मतलब अनेकता, भिन्नता, अलग अलग तरह की चीज़ें। एकता, एकता का मतलब होता है संगठन में रहना, मिलजुल कर रहना। हर्षोल्लास, हर्षोल्लास का अर्थ है हर्ष और उल्लास के साथ, खुशी के साथ। सम्मान, सम्मान का मतलब है इज्जत की भावना। धार्मिक, धार्मिक का मतलब है धर्म से संबंधित, जो धर्म से जुड़ी हुई चीज़ हो। अत्याचारी, अत्याचारी का अर्थ है जुल्म करने वाला, जो जुल्म करता हो। सर्पाकार, सर्पाकार का अर्थ है सांप के आकार का, जो सांप के आकार का हो। वध, वध का अर्थ है हत्या या किसी को मारना। लोक कथा, लोक कथा का अर्थ है लोगों से संबंधित कथा, जो लोगों के जुड़ी, लोगों से जुड़ी हुई कहानियाँ होती है, जो पुराने समय की दादा दादी कहानियाँ सुनाते हैं हमें, वो क्या होती है? लोक कथा होती है। वो लोगों द्वारा बनाई हुई कथा होती है, कथा होती है। वांछित, वांछित का मतलब होता है इच्छित या मन चाहे, जो अपनी इच्छा के अनुसार होता है। दोष, दोष का अर्थ है कमी या गलती। उपयुक्त, उपयुक्त का अर्थ है कोई योग्य या उचित। बेरोजगार, बेरोजगार का अर्थ है जिसके पास कोई रोजगार ना हो। रोजगार का अर्थ क्या है? काम, जिसके पास कोई भी काम या नौकरी ना हो। जमींदार, जमींदार कौन होता है? जिसके पास काफ़ी ज़मीन हो, जो ज़मीन का मालिक हो। रसदार, रसदार का अर्थ है रस से भरा हुआ, जिसके अंदर रस हो। इसे हम सिंपल भाषा में रसीला भी कह सकते हैं, रसीला। छुआछूत, छुआछूत का मतलब होता है न छूने देने की भावना। प्रवेश, प्रवेश का मतलब दाखिल होना या दाखिला लेना। परवरदिगार, परवरदिगार का अर्थ है पालन करने वाला, जिसे हम ईश्वर भी कहते हैं। सरताज, सरताज का अर्थ है सबसे ऊंचा, मुकुटमणि, जो सबसे ऊंचा हो। सर्वश्रेष्ठ, सर्वश्रेष्ठ सबसे उत्तम, जो सबसे बेहतर हो।
अर्पित करना, अर्पित करना का अर्थ है श्रद्धा से चढ़ाना, श्रद्धा से किसी को कोई अर्पण देना। निरोग, निरोग का मतलब है रोगों से रहित, जिसे कोई भी किसी भी तरह का रोग ना हो। रक्षक, रक्षक का अर्थ है रक्षा करने वाला, जो रक्षा करता हो। मखमल, मखमल एक प्रकार का कपड़ा। अभिन्न, अभिन्न का मतलब है जिसे अलग ना किया जा सके, जिसको तोड़ा ना जा सके, जिसको अलग ना किया जा सके। विवेकशील, विवेकशील का अर्थ है भले बुरे का ज्ञान रखने वाला। भक्षक, नष्ट करने वाला, जो हर चीज़ को नष्ट कर देता हो उसे भक्षक कहते हैं। रक्षक बचाने वाला, भक्षक नष्ट करने वाला। सुस्ताना, सुस्ताना मतलब आराम करना। कोटर, पेड़ के तने में बना घर, जैसे चिड़िया का घर बना होता है जो पेड़ के कोटर में बना होता है, पेड़ के एक छोटी सी गुफा बना लेते हैं, छेद बना लेते हैं, उसमें रहते हैं। दम घुटना, दम घुटना मतलब सांस लेने में तकलीफ होना। आरामदेह, आरामदेह का मतलब आराम देने लायक, जो आराम के लिए चीज़ हो। आराम का मतलब आराम, देह का मतलब शरीर, आरामदेह जो शरीर को आराम दे। विश्वास पात्र, विश्वास पात्र मतलब विश्वास के योग्य, जिस पर विश्वास किया जा सके। विरोध, विरोध का मतलब होता है बात का खंडन करना, बात को काटना। क्षुधा, क्षुधा का मतलब होता है पेट की भूख, जब अंदरूनी भूख हो। विश्राम गृह, विश्राम का मतलब होता है आराम, गृह का मतलब घर, तो पूरा मतलब क्या हुआ, आराम करने के लिए घर या आराम का घर। स्नेह, स्नेह का मतलब होता है छोटों से किया जाने वाला प्यार। विवेक, भली बुरी बातें सोचने समझने की शक्ति का होना या समझ का होना। परमार्थ, परमार्थ दूसरों के हित में कार्य करना। कौतूहल, कौतूहल का मतलब होता है कुछ नया जानने व देखने की इच्छा होना। प्रभावशाली, प्रभावशाली प्रभाव उत्पन्न करने वाला, जो प्रभाव उत्पन्न कर सके लोगों में। एक पंथ दो काज, एक पंथ दो काज का अर्थ है एक ही कार्य से दोहरा लाभ। जैसे हम वीडियोस बनाते हैं तो इससे अर्न भी करते हैं और आप लोगों को सीखने को भी मिलता है, तो एक पंथ से दो काज होते हैं और लंबे समय तक ये चीज़ आप लोगों के समक्ष रहती भी है। चार दिन की चांदनी, चार दिन की चांदनी का मतलब क्या है, कुछ दिनों की खुशी। छात्रवृत्ति, छात्रवृत्ति है आर्थिक सहायता या वजीफ़ा जो कमज़ोर बच्चों को दिया जाता है, जो होशियार बच्चे होते हैं। चिरण स्मरणीय, हमेशा याद रखने लायक, जो चीज़ हो जो हमेशा याद रखने लायक हो। आसमान सिर पर उठाना मतलब बहुत शोर करना।
ये इस सीरीज़ की वीडियो नंबर 37 थी और मुझे आशा है कि आपने शब्द अर्थ की सीरीज़ से 1 से लेकर 36 तक वीडियो देख ली होगी हिंदी शब्द अर्थ की। ये शब्द अर्थ का ज्ञान मतलब कि हिंदी वोकैब का ज्ञान आपको इसलिए चाहिए ताकि आप एक ही सेंटेंस को अलग-अलग तरह से लिख सकें और अलग-अलग किताबों से अपनी समझ को बढ़ा सकें। हर किताब में, हर वाक्य में अलग-अलग शब्द लोग अपने व्याकरण के हिसाब से, अपने शब्द ज्ञान के हिसाब से लोग लिखते हैं। तो कभी-कभी क्या होता है, हमें कई शब्द समझ नहीं आते हैं और वो शब्द समझ नहीं आते हैं तो पूरा सेंटेंस, पूरी बात भी समझ नहीं आती है। तो इसीलिए हमें शब्द अर्थ को सीखना ज़रूरी होता है, शब्द अर्थ के ज्ञान को बढ़ाना ज़रूरी होता है। ये पहली से आठवीं तक के सभी बच्चों को शब्द ज्ञान कराया जाता है इस प्राइवेट स्कूलों में, सरकारी स्कूलों में। और इसी के साथ व्यक्ति को व्यक्तिगत स्तर पर आगे बढ़ने के लिए इस तरह के शब्दों का ज्ञान, इस तरह के वाक्यों का ज्ञान होना चाहिए। तो मुझे आशा है इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। इसी तरह की 10 प्लस और सीरीज़ देखने के लिए आप हमारे AMT classes channel को सब्सक्राइब कर प्लेलिस्ट में जाके लाइन वाइज वीडियो देख सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। प्लेलिस्ट से जुड़ी जानकारी के लिए आप वीडियो को आगे तक देख सकते हैं।
AMT classes पर 9 प्लस अलग अलग सीरीज़ है जो आपको हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएगी लाइन वाइज। अगर आप प्लेलिस्ट में जाते हैं तो मात्राओं में अंतर, कहानी, मिशन बुनियाद 2023, 2022, उसके बाद गाइडेंस वीडियो और मात्राओं में अंतर की अलग अलग वीडियोस, उसके बाद लाइन वाइज आपको सारी वीडियोस मिल जाएगी हमारी प्लेलिस्ट में जाके। आसान और कठिन दोनों मात्रा।
शुरू से अंग्रेजी और गणित सीखने के लिए आसान है विद आदित्य चैनल से भी जुड़ सकते हैं।